नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने एक बार फिर से भारत से सटी हुई सीमा पर नई गतिविधियां स्टार्ट कर दी हैं और इस बार करी हैं ये चाइनीज वायुसेना ने। जी हाँ, और ये संकेत भी है कि आने वाले समय में जब मतलब कि बर्फबारी होगी उस क्षेत्र में तीन चार महीने, उस दौरान चीनी थल सेना तो कुछ कर नहीं पाएगी। ऐसे में उनकी वायुसेना ये जानती है कि अगर आने वाले समय में वो अपनी वायु सैनिक गतिविधियों को तेज करते हैं तो उनका सामना निश्चित तौर पर राफेल से होने वाला है। तो राफेल से कैसे निपटे, इसके लिए भी चीन ने कुछ नए हथियार भेजे हैं। जी हाँ, और वाकई में ही इनमें दम है, क्योंकि चीन का जो प्लान है वो लड़ाकू विमान से लड़ाकू विमान भिड़ाने का नहीं है। इनका प्लान कुछ और ही है जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, और बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को सुनिएगा क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल बातें होंगी जिन्हें मैं बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा सिंपल भाषा में, ताकि अगर आपको मान लीजिए हथियारों के बारे में भी नहीं पता है, नॉलेज नहीं है, तो भी आप आसानी से समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, हुआ क्या है कि हाल ही में चीन ने एक बड़ी ड्रिल को कंडक्ट किया है। इसमें उसने इस्तेमाल किए हैं अपने J-11 लड़ाकू विमान को, और सिर्फ लड़ाकू विमान नहीं, इसमें जो पी एल फिफ्टीन सीरीज़ की जो बहुत ही लॉन्ग रेंज की एयर टू एयर मिसाइल है उसे लगाकर इसमें टेस्टिंग की गई है। इसकी तैनाती भी बताया जा रहा है कि कर दी जा चुकी है। और इसी के साथ इस क्षेत्र में जो चीनी सेना है, वायुसेना है, वो इन लड़ाकू विमानों को उड़ा रही है, अपने पायलट्स को ट्रेनिंग दे रही है कि कैसे अगर कॉम्बैक्ट होती है लड़ाकू विमान से लड़ाकू विमान की तो वो पहाड़ों से बचते हुए कैसे अपने मिशन को अंजाम दे सकते हैं। और इतना ही नहीं, चीन ने यहाँ पर J-16 को भी तैनात किया है। जी हाँ, J-16 J-11 से भी बेहतर है। हालांकि जो दोनों ही लड़ाकू विमान हैं, एक एस यू ट्वेंटी सेवन और एक रूसी एस यू थर्टी की कॉपी है, दोनों को कॉपी करके बनाया गया है। लेकिन चीन का प्लान अब सुनिए क्या है। चीन का प्लान ये नहीं है कि आ, मतलब कि अगर भारतीय राफेल आएगा तो हम J-11 भेज देंगे या फिर J-16 भेज देंगे। जी नहीं, उन्हें पता है कि जो मिसाइलें इस समय राफेल में लगी हुई हैं वो बहुत ही आसानी से J-11 और J-16 को मारकर गिरा सकती है। ये बात बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जो J-11 और J-16 है, दोनों का रडार क्रॉस सेक्शन बहुत ज़्यादा है। रडार क्रॉस सेक्शन मतलब कि अगर कोई जिस चीज़ का रडार क्रॉस सेक्शन बहुत ज़्यादा होगा, रडार उसे आसानी से पकड़ लेगा। जिस चीज़ का रडार सेक्शन बहुत छोटा होगा वो रडार पर पकड़ में नहीं आएगी। तो इनका रडार क्रॉस सेक्शन बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि ये रूसी लड़ाकू विमानों के जो पुराने रूसी लड़ाकू विमान हैं उनको ही देखकर पूरी तरीके से बनाए गए हैं। अब चीन ने, चीन को पता है इस बात का कि राफेल मारकर गिरा देगा, उसमें मीटियोर मिसाइलें हैं, अच्छी अच्छी मिसाइलें भारत ने लगाई हुई हैं। तो उन्होंने प्लान बनाया है राफेल को आउट नंबर करने का, यानी कि वो लड़ाकू विमान ही इतने तैनात कर देंगे कि भारतीय राफेल कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि राफेल भले ही एक है लेकिन वो कई जगह लड़ाई नहीं लड़ सकता। एक राफेल एक जगह लड़ाई लड़ेगा और एक राफेल में एक समय में लिमिटेड नंबर में मिसाइलें होती हैं। ऐसे में जब वो इतने सारे लड़ाकू विमान तैनात कर रहे हैं, खास करके J-11 और J-16, J-16 में तो फिर भी थोड़ा दम है, तो उससे क्या होगा कि भारत इतने सारे लड़ाकू विमानों को कैसे काउंटर करेगा? और ऐसी भी खबरें आ रही हैं कि चाइना इनकी ऐसी ड्रिल करवा रहा है जिससे कि भारत में डीप स्ट्राइक करने में भी कामयाब रहें। इसी वजह से बहुत सारे लड़ाकू विमानों को तैनात किया जा रहा है। तो अब सवाल उठता है कि भारत कैसे इन्हें रोके, कैसे काउंटर करे? क्या भारत के पास कुछ है? जी हाँ, भारत के पास है, लेकिन भारत को बहुत ही सोच समझकर कदम चलना होगा। दरअसल भारत के पास है सुखोई थर्टी लड़ाकू विमान। अगर भारत इसका कॉम्बिनेशन बना देता है राफेल के साथ और साथ ही सुखोई थर्टी में पी एल फिफ्टीन की जैसी टक्कर वाली मिसाइलें लगा देता है, क्योंकि बिना पी एल फिफ्टीन के सुखोई इनके सामने नहीं टिक पाएगा। राफेल टिक सकता है, राफेल मारकर भी गिरा सकता है, लेकिन संख्या कम है, तो संख्या बढ़ाने के लिए सुखोई तैनात करना पड़ेगा और सुखोई में पी एल फिफ्टीन जैसी मिसाइल लगानी पड़ेगी, तब जाकर ये टक्कर दे पाएगा इन लड़ाकू विमानों को। और ज़्यादातर विशेषज्ञ भी इसी प्लान को बता रहे हैं कि यही सही रहेगा अगर चीन को काउंटर करना है, क्योंकि अब आने वाला है विंटर, ज़्यादातर लद्दाख में बर्फ़ ही रहेगी अगले तीन से चार महीने बिल्कुल। तो ऐसे में चीनी जो सेना है वो तो गतिविधि कर नहीं पाएगी। तो अंदाजा लगा रहा है जा रहा है कि चीन अपनी वायुसेना के जरिए कुछ उत्पात मचाने की कोशिश कर सकता है। तो ऐसे में राफेल और सुखोई को हमें तैयार रखना होगा किसी भी कन्फ्रंटेशन के लिए। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you for watching video.